हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका multi masala cooking में। तो आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे और आलू से बना हुआ एकदम टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ते की रेसिपी। इस नाश्ते की रेसिपी को आप बहुत ही कम समय में बनाकर तैयार कर लेंगे। ये नाश्ता बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक कप गेहूं का आटा ले लेंगे। आप कोई भी बर्तन सेट कर लें। एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। एक छोटा चम्मच अजवाइन को हाथ से खूब बढ़िया से मसल कर डाल देंगे। इस तरह से डालने से नाश्ते में बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है अजवाइन का। सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। दो चम्मच तेल डाल देंगे नाश्ते को क्रिस्पी बनाने के लिए। तेल को आटे में खूब बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे हमने खूब अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि जब हम इसको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे तभी हमारा नाश्ता जो है बढ़िया क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तो जब इस तरह से आटा बनने लग जाए ना, तो तब हम इसका एक टाइट डो लगाकर तैयार कर लेंगे। तो आटा हमारा बिल्कुल तैयार है। तो अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक टाइट डो लगा लेंगे। आटा हमने यहाँ पर सख्त गूँथ कर तैयार करना है। जितना हम समोसे या कचौरी के लिए आटा तैयार करते हैं ना, उतना सख्त हमने आटा तैयार करना है। तो आटा हमारा गूँथ कर तैयार है। इतना टाइट आटा हमने गूँथ कर तैयार किया है। तो इसको हम पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे ताकि ये और अच्छे से सेट हो जाए। तब तक हम आलू की स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो गैस पे ले लेंगे पैन या कढ़ाई। दो चम्मच तेल डालकर अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा अच्छे से चटक जाए थोड़ा सा हींग डाल देंगे। अब बारीक कटा हुआ अदरक डाल दें। इसके साथ ही दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल दें। अब इन सब चीज़ों को हम दो तीन सेकंड तक अच्छे से भून लेंगे। अब मैंने यहाँ पर लिए हैं दो से तीन उबले हुए आलू। इनको ठंडा करके कद्दूकस करके ले लिया है। आप बिल्कुल अच्छे से मैश करके ले लें। अब हम इसमें कुछ बेसिक से मसाले ऐड करेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डाल दें, एक छोटा चम्मच गरम मसाला, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला। इससे अच्छा चटपटा टेस्ट आएगा नाश्ते में। अब इन सब चीज़ों को मिक्स कर लें। आप यहाँ पर अपने मनपसंद मसाले ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर और मसाले ऐड कर लें। तो अब हम यहाँ पर इसको थोड़ा सा हरा धनिया डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसको ठंडा होने के लिए साइड में रख लेंगे। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम आटे को चेक कर लेते हैं। आटा हमारा बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। इसको दो से तीन बार बढ़िया से मसल लें। तो नाश्ता बनाने से पहले हम आटे को ना खूब बढ़िया से मसल लेंगे, तभी हम इसका नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे। तो इसमें से हम जितना रोटी के लिए आटा लेते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा लेना है हमने। एक मोटी लोई बना लेंगे और इसको बढ़िया से हम अच्छे से गोल कर लेंगे। अब हम यहाँ पर बड़ी और पतली रोटी बेलकर तैयार कर लेंगे। तो अभी मैं आपको दिखा दूंगी कितनी पतली रोटी हमने यहाँ पर बेलकर तैयार करनी है।
तो रोटी को हमने ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, ये आप देख सकते हैं इतनी पतली रोटी बेल कर तैयार करनी है। तो अब आप यहाँ पर कोई कटोरी ले लें या फिर ग्लास ले लें, तो आप इसकी कटिंग अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसी भी आपको पसंद हो। तो मैं यहाँ पर इसकी गोल कटिंग करूँगी। एक बार में जितनी पूरियाँ निकल पाएंगे हम इसमें से निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं एक रोटी में से पांच पूरियाँ निकल कर तैयार हुई हैं। तो इस तरह से क्या होता है, नाश्ता जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। अब इसी तरह से हम सारी पूरियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच गेहूं के आटे में थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक गाढ़ा घोल तैयार कर लिया है। इस तरह से एक घोल तैयार कर लें। तो थोड़ा-थोड़ा घोल लेंगे और पूरियों के चारों तरफ लगा देंगे। तो इस तरह से लगाएंगे, हल्का हल्का लगाना है हमने। इससे क्या होगा, जब हम नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे और उसको फ्राई करेंगे ना, तो वो तेल में जाके बिखरेगा नहीं, मतलब खुलेगा नहीं। तो अच्छे से हम दोनों साइड में इसको लगा देंगे। घोल लगाने के बाद अब हम एक पूरी उठाएंगे और इसमें हम इसके बीच सेंटर में एक चम्मच स्टफिंग रख देंगे और इसको रखने के बाद अच्छे से इसको खूब बढ़िया से अच्छे से सेट कर दें और चारों तरफ से थोड़ा सा आटा छोड़ देना है, स्टफिंग को पूरा भरना नहीं है। तो बढ़िया से हम इसको अच्छे से चारों तरफ से दबा देंगे और बढ़िया से चिपका दें। तो अभी हम इसको थोड़ा सा डिज़ाइन दे देंगे। तो आप चाहे तो इसको सिंपल ही रहने दें। तो मैं यहाँ पर ये फॉर्क की सहायता से इसको चारों तरफ से डिज़ाइन दे दूँगी थोड़ा-थोड़ा, और दोनों साइड में हम इसी तरह से इसको डिज़ाइन दे देंगे। और इसी तरह से हम सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसी तरह से हम और नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। तो गैस पे ले लेंगे पैन या कढ़ाई और उसमें तेल को ना हम मीडियम गर्म होने देंगे और एक एक करके ये नाश्ते को हम इस तरह से इसको फ्राई कर लेंगे। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर हमने इनको फ्राई करना है और बढ़िया सा इनमें कलर आ जाए और ये अच्छे से फ्राई हो जाए तब तक हम इनको फ्राई करेंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। तो इस तरह का कलर चाहिए हमें। तो अब हम इनको निकाल लेंगे एक प्लेट में और सभी नाश्ते को हम इसी तरह से फ्राई कर कर तैयार कर लेंगे। तो आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा और रेसिपी को ट्राई ज़रूर से कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी ना जाइएगा, बेल आइकन के बटन को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा। तो ये देखिए हमारा एकदम क्रिस्पी टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की रेसिपी ज़रूर से पसंद आई होगी। तो मैं मिलती हूँ अपनी अगली एक और नई रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।